अगर मैं आपसे पूछू सफल था या जितने भी लोग सफल हुए हैं उन्होंने क्या अलग किया है सायद आपके पास जबाब नहीं होगा मेरे पास भी नहीं है चले इस कहानी से जानते हैं एक अमीर विज्डेसमेन था जिनका नाम धनराज था उनका एक बेटा था जिनका नाम मनराज था मनराज बहुत ही आलसी और कामचोड इंसान था जिसके वज़े से धनराज काफी दुखी रहता था अपने वेटे को जिम्यदारी का एहसास कराने के लिए धनराज ने एक तरकीव निकाला एक दिन धनराज ने अपने वेटे से कहा मैं चाहता हूं कि तुम एक रुपिया कमा करके लाओ अगर तुम ऐसा नहीं कर पाए तो आज से तुम्हें पॉकेट खर्च नहीं दिया जाएगा अब मनराज अपने मां के पास सहता मांगने के लिए गया और सारी बाते बताया जैसे सुनकर के उसकी माने उसे एक सोनी के सिक्के दे दिया साम को जब उसके पिता ने उससे कमाए हुए सिक्के के बारे में पूछा तो उसने वह सोनी का सिक्के दे दिया फिर धनराज ने कहा यह सिक्के कुए में फेक दो इसके बाद उसके बेटे ने सिक्के को कुए में फेक दिया जिसे देखकर के धनराज को समझ में आ गया कि य जब उसके कमाया हुआ नहीं है धनराज ने पता लगाया कि यह सिक्का कहां से आया पड़ा चला कि उसकी माने उसे दी थी इसलिए उसे कहीं बाहर भेज दिया और फिर से अपने बेटे से कहा कि आज भी तुम एक सिक्के कमा करके लाओ ताकि तुम्हें पॉकेट खर से दिया जाए इस बार मनराज रोते हुए अपने बहन के पास गया बहन ने भी उसे एक सिक्के दे दिया साम को जब पिता ने वाफस से पोछा तो मनराज ने वहीं सिक्के धमा दिया इस बार फिर से धनराज ने खहा इस सिक्के को कुएं में फेक दो, मनराज ने वैसा ही किया धनराज को समझ में आ गया कि यह सिक्का जरूर कोई दिया है फिर से धनराज ने पता लगाया, पता चला मनराज की वहन ने दिया फिर से अगले दिन धनराज ने अपनी वेटी को वाहर भेज दिया फिर से अपने वेटे से कहा कि एक सिक्के कमा करके लाओ ताकि तुमें पॉकेट खर्ज दिया जाए अब मनराज के पास पैसे देने के लिए कोई नहीं था फिर मनराज काम ढूनने की सुरबात की काफी मेहनत के बाद रेलवे एस्टेशन पर कुली का काम मिला जब वासाम को घर लोटा तो उसने देखा कि उसके पिता धनराज उसके इंतजार कर रहे हैं फिर से वहीं बात धनराज ने एक सिक्के मांगा और मनराज ने दे दिया इस वार धनराज ने अपने वेटे को सिक्के कुए में फेकने के लिए नहीं कहा इस वार उसने खुद जाकर के सिक्के गिराया जिसे देख करके मनराज ने जोर से चिलाया आपने ये क्या किया मैं इतनी मेहनत करके सिक्के कमाया था आपने उसे कुए में फेक दिया अब तक में आपको पता चल गया होगा सफलता का या जितने भी लोग सफल हुए हैं उन्हें एक सिर्फ एक चीज अलग किया है वो है कड़ी मेहनत आपकी कड़ी मेहनत ही आपको सफल बनाती है